हम्पी में आपका स्वागत है एक ऐसी जगह जहां इतिहास जीवन्थ हो उठता है और प्राचीन कहानिया हवा में फुस्पुसाती है हम्पी के रहस्यमय चमतकारों के माध्यम से एक अविस्मर्निय यात्रा पर हमारे साथ जुड़े हम्पी की यात्रा के फुटेज सुन्दर परिद्रिश्य और ग्रामेन गावों को प्रदर्शित करते हुए हमारा रोमाच तब शुरू होता है जब हम हमपी की मनोरम यात्रा शुरू करते हैं आसपास के परिद्रिश्य की सुन्दर्ता में खुद को डुबो देते हैं और जो इंतजार कर रहा है उसकी प्रत्याशा विरुपाक्ष मंदिर जटिल नकाशियों को प्रदर्शित करते हुए विरुपाक्ष मंदिर के विशाल प्रवेश द्वार की ओर चलते हुए हमारा पहला पड़ाव पौरानिक विरुपाक्ष मंदिर है जो भगवान शिव को समर्पित एक पवित्र स्थान है जैसे ही हम अंदर कदम रखते हैं विसमेकारी वास्तुकला और हर पत्थर पर उकेरी गई प्राचीन कहानियों से हमारा स्वागत होता है जब भक्त प्रार्थना करने और आशिरवाद लेने आते हैं तो जीवंत उर्जा के साक्षी बनते हैं हवा अगर बत्ती की सुगंध और मंत्रों की धोनी से भर जाती है जिससे दिव्यता का वातावर्ण बन जाता है हम्पी बाजार और मतंगा हिल इसके बाद हम हल्चल भरे हम्पी बाजार का पता लगाते हैं एक जीवंत सडक बाजार जहां इतिहास और बानिज्य परस पर जुड़े हुए हैं संकरी गलिया पारम पर एक हस्तशिल गहने और मुह में पानी लाने वाले स्थानीय व्यंजनों की दुकानों से भरी हुई हैं मतंगा पहाडी पर चड़ना, मनोरम द्रिश्यों को कैप्चर करना हम मतंगा हिल पर चड़ते हैं, एक सहूलियत वाला बिंदु जो हमें शहर के लुभावने मनोरम द्रिश्यों से पुरस्कृत करता है सोरज खंधरों पर एक सुनहरी चमक बिखेरता है, एक मंत्रमुग्ध कर देने वाला द्रिश्य बनाता है, जो हमारी सांसे रोक लेता है विजया विट्टाला टंपल कॉंपलक्स मंत्रमुग्ध कर देने वाले विजया विट्थल मंदिर परिसर में प्रवेश करते ही मोहित होने के लिए तयार हो जाए प्रतिष्ठित पत्थर का रत गर्व से खड़ा है, जो हम्पी की स्थापत्य कौशल का प्रतीक है प्रत्येक नकाशी और स्तंब एक कहानी कहता है, जबकि संगीत मैं स्तंब इथर ध्वनी उत्पन करते हैं, जो युगों से प्रतिध्वनित होती है विस्त्रत शिल्प कौशल का प्रदर्शन करते हुए परिसर की खोच करना हम मंदिर परिसर में घूंगते हैं, जटिल शिल्प कौशल और हिंदू और इस्लामी स्थापत्य शैली के निर्बाद संलियन पर आश्चर्यचकित हैं यह विजयनगर सामराज्य की भव्यता और परिशकार का प्रमान है रॉयल एंक्लोर एंड लोटस मेहल रॉयल बाड़े के खंधरों की खोज, रानी के स्नान का प्रदर्शन रॉयल एंक्लोजर में कदम रखते ही, हम राजाओं और रानियों के वैभवशाली जीवन के अवशेशों को उजागर करते हैं महारानी का स्नानागार अतीद की विलासिता का प्रमान है, जबकि हाथियों के अस्तबल में राजसी हाथियों की छवियां उभरती हैं, जो कभी इन हॉलों की शोभा बढ़ाते थे लोटस मेहल इसकी सुन्दर वास्तुकला पर प्रकाश डालता है हमारी यात्रा हमें सुन्दर लोटस मेहल तक ले जाती है, जो एक वास्तुशिल प्रत्न है, जो सुन्दरता और कार्यक्षमता दोनों को जोडती है नाजुक महराब, अलंकृत नकाशी और इमारत के माध्यम से बहने वाली ठंडी हवा रोयल्टी के लिए उप्युक्त माहौल बनाती है हैंपिस रिवरसाइड रुइन्स सीनिक व्यूज औफ तुंगभदर रिवर एंड अचुत्राय टेंपल जैसे ही हम नदी के किनारे की ओर बढ़ते हैं तुंगभदरा नदी की सुरमय सुन्दरता हमारे सामने खुल जाती है यहां हम अचुत्राय मंदिर की खोज करते हैं जो एक शांदार संरचना है यहां हम अचुत्राय मंदिर की खोच करते हैं एक शानदार सन्रचना जो हमपी की स्थापत्य कला के लिए एक वसीयत नामा के रूप में है इसके विशाल खंभे और जटिल नकाशी हमें आश्चर्य और प्रशंसा की भावना पैदा करते हुए समय में वापस ले जाती है तुंदभद्रा नदी पर एक मंत्र मुग्ध कर देने वाला सूर्यास्त देखते हैं सुनहरे रंग पानी पर प्रतिबिंबित होते हैं आकाश को लुभावने रंगों से चित्रित करते हैं और नदी के किनारे के खंधरों पर एक शान्थ चमक डालते हैं कोरकल राइड एंड अनेगुंडी विलिज तुंदभद्रा नदी के पार एक मुंगा और ग्लाइडिंग पर सवार होना वास्तव में हम्पी के सार में खुद को डुबोने के लिए हम एक रोमाचक मुंगा की सवारी शुरू करते हैं कोमल लहरें हमें नदी के किनारे ले जाती हैं, छिपे हुए कोनों को प्रकट करती हैं और हमें हम्पी की सुन्दर्ता को एक अलग ग्रिष्टिकोन से देखने की अनुमती देती हैं अनेगुंडी गाव की खोज उसके पारमपरिक घरों और स्थानिय जीवन को प्रदर्शित करना खंधरों से आगे बढ़ते हुए हम अनेगुंडी गाव जाते हैं जो इतिहास और स्थानिय परमपराओं में डूबा हुआ स्थान है इसकी विचित्रगलिया, पारमपरिक घर और स्थानिय लोगों की गर्म मुस्कान हमें इस प्राचीन गाव के दैनिक जीवन और सांस्कृतिक समरिधी की एक जलक प्रदान करती है हमारे पास अध्वितिय परमपराओं, जीवन्त प्योहारों या यहां तक की कुशल शिल्प कौशल को देखने का अफसर है जो पीढियों से चली आ रही है यह स्थानिय समुदाय से जुडने और इस करामातिक विरासत को समझने का मौका है जैसा की हमपी के रहस्यमय चमतकारों के माध्यम से हमारी यात्रा समाप्त हो जाती है हम उन यादों के साथ रह जाते हैं, जो हमारे दिलों में हमेशा के लिए बस जाएंगे प्राचीन खंडहर, आध्यात्मिक अभ्यारण्य और प्राकृतिक परिद्रिश्य सभी मिलकर एक ऐसा अनुभव बनाते हैं, जो वास्तव में असाधारण है हम आपको अपनी यात्रा शुरू करने और इस यूनेस को विश्व धरोहर स्थल के आकरशन में डुगने के लिए आमंत्रित करते हैं